जै जै माता दिमित्रो आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आज मैं आपको एक बहुत ही गुप्त गुरु मंत्र बताऊंगा या गुरु मंत्र आप जिस भी व्यक्ति के उपर प्रयोग करेंगे बस आखे बंद करके इस मंत्र का चाप किजे और जिसके उपर वशिबूत करना चाहते हैं उसे नजर भर से देखकर इस मंत्र को बोलिए फिर देखिए किस तरह से व्यक्ति आपके पीछे पागल हो जाएगा या पागल हो जाएगी यह बहुत ही बड़ा गुप्त और गुरु मंत्र है तो इस मंत्र का दुरुपयोग ना करें दूसरी बात यह है कि इस वीडियो को पूरा देखें और संपूर्ण विधी को समझें आधा अधूरा में यह काम नहीं करेगा दूसरी बात कि आप इसे जिसके उपर प्रयोग कर दिये यह निस्चित है कि वह आपके पीशे पढ़ जाएगी या पढ़ जाएगा इस्त्री और पुरुज दोनों ही कर सकते हैं तो सिर्फ प्रयोग करने के लिए ना करें इसका प्रयोग और परिणाम पहले से ही किया जा चुका है जो कि कार करता है तो आपको यह सब प्रयोग देखने की ज़रुरत नहीं है सिर्फ तभी करें जब आप साधी सुदा हो, पत्नी दूर चली गई हो, पती दूर चली गया हो या फिर आप सच्चे दिल से प्यार करते हैं जिससे आप साधी करना चाहते हैं क्योंकि यह सब गुरु मंत्र आपको बहुत ही गुप्त रूप से दिया जाता है ताकि आप सिर्फ और सिर्फ उस इस्थिती में प्रयोग करें जब आप सही हो और आपको सही साबित करने के लिए अपने प्यार को पाने के लिए राह नहीं मिल रहा हो तो इस वीधी को करना कैसे है इस मंत्र को सबसे पहले याद रखिएगा गुप्त जुगुरु मंत्र है उसे आपको अकेले में किसी भी रात्री में याद रखे किसी भ साथ दिनों तक कम से कम आपको साथ दिनों के अंदर गत एक हजार बर चाप करके रख लेना है। साथ दिनों में एक हजार बर जब आपने इस मंत्र को जाप कर लिया इस गुरू मंत्र को उसके बाद जिस व्यक्ति को आपको वश्यभूत करना है। उसके पास चले जाएए आख मुंद कर सिर्फ और सिर्फ इस मंत्र को तीन बार बोलिए और आख खोल कर उस व्यक्ति को बीना बलग जपकाए देखते हुए दो बार मंत्र बोलिए बस बाकी के कुछ नहीं है आपको यह मंत्र की सक्ति खुद बखुद अपनी आखों के सामने दिखा देगी यह मंत्र की सक्ति उसी तरह है मित्रो जिस तरह से अगर आप छोटे से बीज आपने देखा होगा छोटे से बीज से आप किसी कितने भी बड़े पेड को आप उगा सकते हैं कहा जाए एक छोटे से बीज में ही बहुत बड़ा पेड छुपा रहता है लेकिन वह तभी सामने आता है जब वह जागरित होता है उसी तरह है यह बीज मंत्र है इसमें पुर ब्रह्मान की सक्तियां चीपी हुई है जब इसे आप खोल कर रख देंगे तो वह सक्तियां प्रवाहित हो जाएगी वह सक्तियां जागरित हो जाएगी और आप अपनी मनोकामना को पूर्ण कर लेंगे तो इस वश्यकरन विधी का गलत प्रयोक तो कदा पी ना करें और प्रयोक से संबंधित कुछ समस्या हो तो नंबर डिस्पले में आपको सो होता है उसमें आप वार्ट्सप या मैसेज कर सकते हैं जय जय माता दिमित्रो